मेजर आर्या मेजर आर्या की बात कर रहे हैं आप।
करा सकते हैं। हमारा बलूचिस्तान पर पूरा अख्तियार है। जय जय मैं मैं जय मैं जय जी गौरव आर्या। गौरव आर्या का ये हर वक्त कहना है कि मैं जब चाहता हूँ मैं, मैं, मैं हम कुछ भी करा सकते हैं वहाँ पर।
गौरव आर्या।
इसी तरह डिस्ट्रॉय पाकिस्तान का जो पूरा।
व्हाट्सअप गाइस हम फिर वापस आ गए आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, वीडियो का मेन हिस्सा देखने के लिए आप वीडियो सीधा एक मिनट स्किप करके स्टार्ट करें और सीधे वीडियो के मेन भाग पर पहुंचे। दोस्तों, इस वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया डिस्कस कर रही है मेजर गौरव आर्या के खिलाफ एक आरोप लगाया उन्होंने। उन्होंने बोला है कि आसिम बाजवा जो पाकिस्तानी रिटायर आर्मी के अफसर हैं और सीपेक अथॉरिटी में भी एक बड़े पद पर थे, उन पर कुछ करप्शन के आरोप लगे हैं जिसे मेजर गौरव आर्या ने एक्सपोज किया। पहले इसे पाकिस्तान के कुछ एनआरआई जर्नलिस्ट ने एक्सपोज किया था, जिसके बाद मेजर गौरव आर्या ने इसे अपने यूट्यूब चैनल पर इस पर कुछ सवाल उठाए, जिसके बाद आसिम बाजवा को रिज़ाइन करना पड़ा। दोस्तों जी हाँ, इनका कुछ पिज़्ज़ा का बहुत बड़ा बिजनेस है यूएस में। पाकिस्तानी आर्मी ऑब्वियसली पिज़्ज़ा और ढाबा और इसी तरीके के बिजनेस करती है, बड़े बड़े देशों में अपना पैसा लगाती है, पाकिस्तान में नहीं लगाती है। पाकिस्तान से पैसा निकाल कर बाहर लगाती है। आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन होगी इस बारे में, आपने मीडिया।
गई जो बाजको ग्रुप की है और ये अहमद नूरानी एक जर्नलिस्ट है पाकिस्तान में, वैसे भी ये जो है ख़बरें इसी किस्म की देते रहते हैं और आजकल पाकिस्तान से बाहर हैं, उन्होंने ये ख़बर दी और ख़बर के बाद पहले एक रिबटल आया बिल्कुल छोटा सा, तो लोगों ने कहा जी ये काफ़ी नहीं है। लोगों ने ये बार बार कहा आसिम सलीम बाजवा साहब को कि आपने इसको ये तो कह दिया कि ये गलत है, लेकिन इतना काफ़ी नहीं है, आप साबित कीजिए कि ये गलत है, क्योंकि इल्ज़ाम आपके ऊपर लगा है। और इमरान खान साहब से ये कहा जाने लगा कि जनाब आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इल्ज़ाम लगा है तो आप तहकीक कराएँ, अगर बंदे के ऊपर इल्ज़ाम सच है तो फ़ारिग करें, अगर इल्ज़ाम गलत है तो फिर उस बंदे को अपने साथ आप कंटिन्यू करें। ये जो मुतालबा है ये मरियम नवाज़ साहिबा ने किया, उन्होंने इमरान खान साहब को तंज़ किया। उनके अलावा ये मुतालबा जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने किया कि इमरान खान साहब पे तंज़ किया, और अपोजिशन लगातार सोशल मीडिया पे इस इशू को उठा रही है। हुकूमत मुखालिफ जर्नलिस्ट जो सहाफ़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं या नून लीग के जो सहाफ़ी हैं, नून लीग के जो कैंप में रहते हैं, मैं बड़ा क्लियर हो गया ये बात कह देता होता हूँ इसलिए कि सहाफ़ी अब बहुत ज़्यादा एक्सपोज हो गए हम लोग भी, तो जो नून लीग वाला जो सहाफ़ियों का वो बहुत ज़्यादा इसको प्रमोट कर रहा था, इस चीज़ को, इसके ऊपर बात कर रहा था। तो आज बाजवा साहब ने अपनी सफाई देना शुरू की है। उन्होंने ट्विटर के ऊपर अपनी सफाई दी सबसे पहले, और उसके बाद अब वो मुख्तलिफ टीवी चैनल से बात कर रहे हैं, वो अपनी सफाई देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोई फोरम नहीं है जहाँ पे जहाँ पे सफाई दी जाए।
कि उनके ऊपर ये मलबा कहाँ से उठा है। नूरानी साहब आजकल अमेरिका में है, अमेरिका कैसी कैसी गेमें, कैसी कैसी बाजियाँ खेलता है वो हमारे सामने है। दूसरा एलिमेंट इसमें यह है कि सोशल मीडिया के ऊपर जो रिपोर्ट किया नूरानी साहब ने, वो अभी किसी नॉर्मल चैनल के ज़रिए, किसी अदालत के नोटिस के तौर पर या किसी अदालत के सो मोटो नोटिस के तौर पर सामने नहीं आया है, और जिस हद तक एलिगेशंस लगे उस हद तक आसिफ सलीम बाजवा ने जवाब दे दिया है।
नहीं, मरियम नवाज साहबा का और शहबाज शरीफ साहब का जो स्टेटमेंट है वो तो लोकल मीडिया पे रिपोर्ट हो गया है। अपोजिशन ने जो मुतालबा किया प्राइम मिनिस्टर से वो तो रिपोर्ट हो गया है।
जी मैं वो देखिए, वो तो करेंगे, उनको तो कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी चाहिए टू डिच द गवर्नमेंट, वो हमें समझ आती है। लेकिन ये मामला इतना गंभीर है कि ये सिर्फ इल्ज़ामात लगाने से या बयान देने से ना तो वाज़ेह हो सकता है, ना इसमें क्लैरिटी आ सकती है। ये मामला जब तक कोर्ट की प्रोसीडिंग में नहीं जाएगा या कोई कमीशन नहीं बनेगा इसके ऊपर, उससे पहले ये तय नहीं हो सकता। लेकिन मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, कंसिस्टेंटली कहूँ, जानबूझ के बार बार कह रहा हूँ कि इसके पस मंज़र में जो अवामल है उसके ऊपर तवज्जो रखना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको एक हवाला दे दूं कि हिंदुस्तान के अंदर डिस्ट्रॉय सी पैक के नाम से एक बाकायदा अदारा कायम है जिसके अजीत डोवल साहब हेड हैं। एक बिलियन डॉलर उसका उसका बजट है हर साल का। तो ये सारे जो, जो चीज़ें हैं और उनको भी कितनी तकलीफ़ है सी पैक की, अमेरिका ने हमसे क्या मनवाना चाहा, आईएमएफ की कंडीशनैलिटीज़ क्या क्या थी, हमने कैसे उनको वो सारी तफसीलात मुहैया कर दी, ये सारे वो फैक्टर्स हैं जो मुझे शुबे में मुब्तला करते हैं कि ऐसा ना हो कि ये सारी मूव जो है किसी कैंपेन का हिस्सा हो। लेकिन जहाँ तक उनकी कंपनियों का ताल्लुक है, उनकी इन्वेस्टमेंट का ताल्लुक है, उन्होंने खुद वजाहत दे भी दी है, इसको कोई भी चैलेंज कर सकता है तो अदालतों से हमें पता चल जाएगा कि असल सूरत हाल क्या है। मगर मैं फिर कहूँगा आपको मेरे प्यारे भाई इमरान खान, इसके पस मंज़र के अवामल को दरगुजर ना कीजिए। जनाब शहजाद चौधरी साहब बैठे हुए हैं, ये मेरे से ज़्यादा इसके ऊपर रोशनी डाल सकते हैं, और बाकी आमिर लियाकत भाई बैठे हुए हैं, उनको भी पता है कि ये साजिशें कहाँ से चलती हैं और कहाँ पहुँचती हैं।
जी क्या पता आमिर भाई आपको, आप बता दें इस पे, लिंक तो आप तक आ गया।
जी जी बहुत शुक्रिया। वो आज आ, आज आप फरमाया मैं बड़ा फ्रेश लग रहा हूँ। वो दिन आपका प्रोग्राम लोरी जैसा था तो मैं वो लोरी सुन के सो गया था इस वजह से।
यही लोग बैठे हुए थे, <laughs> यही लोग बैठे हुए थे। अगर आपको लोरी लग रही थी तो आपकी मर्जी है।
<laughs> नहीं असल में मैं थका हुआ बहुत था, काफ़ी काम किया हुआ था, हल्के में था उस दिन।
मैं मैं समझ गया था।
अच्छा मैं अब आपको बताऊं, देखिए जो जो मैं जो आपने सवाल किया बड़ा, देखिए उसमें एक बड़ी जो अहम बात है वो ये कि आसिम सलीम बाजवा साहब का माजी हमको सामने रखना पड़ेगा। ये आसिम सलीम बाजवा साहब आपको पता है कि कमांडो भी रह चुके हैं और फिर उसके बाद ये जनरल मुशर्रफ साहब के साथ थे और फिर वो अपनी जो फौजी जो ड्यूटी उसकी है वो सर अंजाम देते रहे। फिर ये मेजर जनरल बने, लेफ्टिनेंट जनरल बने और फिर I S P R, D G I S P R की हैसियत से काम करते रहे। उसके बाद फिर जब रिटायर हो गए तो इनको सी पैक में भेजा गया और काफ़ी अरसे के बाद भेजा गया। लेकिन अगर आप देखें इनको फिर एक इजाफी ओहदा दिया गया और वो वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलाआत व नशरियात करते, लेकिन वो ओहदा इतना अहम नहीं है जिसकी तरफ सलीम बुखारी साहब ने इशारा किया है, वो अहम तरीन ओहदा है जो सी पैक अथॉरिटी का है। अब जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि आसिम सलीम बाजवा के पीछे जो आदमी लगा है वो पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का बददयानत इंसान है जिसका नाम अहमद दुरानी।
और इसकी वजह ये कि उसको अदालत से माफ़ी मांगनी पड़ी थी, अगर हमें याद हो। सुप्रीम कोर्ट में उसने तौहीन अदालत पर माफ़ी मांगी थी और वो उन्हें जज जज हजरात के खिलाफ, जज साहबान के खिलाफ उसने जो ज़बान इख्तियार की थी और जो उसने रिपोर्ट दी थी। और उसके बाद आप देखें, ये इल्ज़ाम लगता है और इल्ज़ाम लगने के तीन दिन के बाद मस्तौंग के अंदर या धमाका होता है जिसमें कोई चालीस के करीब जो है वो लोग अफराद जो है वो शहीद हो जाते हैं और उनमें रईसानी साहब भी हैं जिनके बेटे हकमल भी पहले शहीद हो चुके हैं। तो ये बलूचिस्तान की तरफ़ इशारा है उसी जनरल का जो कि अब फौज से निकाला जा चुका है, भारतीय फौज से, और वो ये कहता रहता है कि हम जब चाहे बलूचिस्तान में जो चाहे हम करा सकते हैं।
मेजर आर्या मेजर आर्या की बात कर रहे हैं आप।
हमारा बलूचिस्तान पर पूरा इख्तियार है। जय जय मैं जय मैं जय जी गौरव आर्या। गौरव आर्या का ये हर वक्त कहना है कि मैं जब चाहता हूँ मैं, मैं, मैं हम कुछ भी करा सकते हैं वहाँ पर।
गौरव आर्या।
इसी तरह डिस्ट्रॉय पाकिस्तान का जो पूरा प्रोजेक्ट है ये अजीत कुमार डोभाल जो कि जिसका ज़िक्र किया अभी बुखारी साहब ने बिल्कुल वो हेड कर रहा है। और अब आप अब आप इस पूरी कहानी में दो आदमियों को देखें एक सिल्वर फॉक्स है यानी सिल्वर फॉक्स जिसके सफ़ेद बाल है मुबशिर जैदी। ये जो मुख्तलिफ़ नामों को बदल कर ट्विटर पर आता रहता है और अकाउंट्स बनाता है ये चालाक लोमड़ी की तरह है। ये भी अमेरिका के अंदर बैठा हुआ है। इसी तरह अहमद दुरानी भी अमेरिका में बैठे हुए हैं। ये दोनों लोमड़ियाँ और दोनों चालाक अफराद जो है अमेरिका के अंदर है और अमेरिका से ये डोरियाँ सारी हिल रही हैं तो सारे ताने बाने अमेरिका ने तैयार किए हैं और सीपेक के खिलाफ हैं, पाकिस्तान के खिलाफ हैं। आसिम सलीम बाजवा को उस वक्त तक अदालत में जाने की ज़रूरत नहीं है जब तक कि बीबी मरियम ने यह फरमाया है कि आसिम बाजवा रसीदें दें। तो जाइए ना आप रसीदें मांगने के लिए अदालत जाए। आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में खड़ी होकर मास्क लगाए हुए शौहर के साथ बराबर में क्या मांग रही है रसीदें? पहले अपने शौहर से तो रसीद मांग लें जो असल रसीद उनको देनी है अभी अभी तक नहीं दी उन्होंने। तो अब ये रसीदें जाकर वो अदालत में जाए और अदालत में जाकर वो ये आसिम बाजवा साहब पर केस करें और उनसे रसीदें मांगें। आसिम बाजवा साहब को वजाहत देने की ज़रूरत पेश आई है कि उन पर सोशल मीडिया पर हमला हुआ है, सोशल मीडिया के ज़रिए हमला किया गया है, अहमद दुरानी के ज़रिए हमला किया गया है। तो अब उन पर यह फ़र्ज़ बनता था कि वो एटलीस्ट सोशल मीडिया पर तो कम अज़ कम जवाब दें। आप कोई जाए अदालत में उनको चैलेंज करे वो वहाँ पर भी पेश कर देंगे सबूत। मैं जानता हूँ आसिम बाजवा को बहुत पुराना मैं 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 दो ए, ए, एक जुमला एक जुमला एक जुमला एक जुमला।
ठीक बात है। आमिर भाई एक सेकंड एक सेकंड इसके दो पहलू हैं ना। आमिर भाई ए, एक सेकंड। अच्छा चलें आप बोले बोले बोलिए बोलिए।
मैं दो हज़ार एक दो हज़ार दो, दो हज़ार दो में मैं आ, मैं वज़ीर ममलिकत था और मैं दो हज़ार असेंबली में था और ये आसिम बाजवा साहब।